ब्रम्हान रहस्यों से भरा पड़ा है और इसे समझने के लिए हम इनसानों ने अंतरिक्ष में कई यात्राएं पैकी हैं क्या दूसरे किसी ग्रह पर जीवन है? क्या किसी ग्रह पर पानी होगा? ऐसे कई सवाल हैं जिन्हें दुनिया भर की स्पेस ओगनाईजेशन्स आज भी तलाश रही है लेकिन एक ओगनाईजेशन ऐसी भी है जो सूरज तक पहुँचने की तयारी कर रही है इंडियन स्पेस रीसर्च ओगनाईजेशन यानी इस्रो चलिए जानते हैं इस्रो की शुरुआत कैसे हुई हमने स्पेस मिशन को एक एक्सपेरिमेंट की तरह किया कि हम कोशिश करेंगे कैसे हम भारत के किसानों का फाइदा करें कैसे हम मौसम का नुमान लगाएं ताकि भारत में जो बाड आती है लहरें तेज आती हैं लोगों को डिस्ट्रॉइ कर देती थी घरों को वो कैसे खत्म करें हमने इन सब चीज़ों के लिए इस रो बनाया इसलिए इस रो हमेशा हुमिलिटी पर बना इस रो हमेशा समवीद नाओं पर बना कंपैशनेट और्ग्राइजेशन है 1963 में भारत ने पहला साउंडिंग रॉकेट लॉंच किया विक्रम सारा भाई और होमी जहांगीर भाबा ने उसे लॉंच करने के लिए तिरुवनंथ पुरम के पास मौजूद थुम्बा के मेरी मैग्डिलिन चर्च को चुना टॉक्टर सारा भाई ने जहां पर चर्च था वहाँ पर रोकेट एसेम्बली प्लांट लगा जो फादर परेरा का घर था वो ओफिस बना और जो मचवारे का घर था वहीं पर लॉंच साइट्स बनाए गई और सम तिरसट में नवंबर में हमने भारत का पहला साउंडिंग रोकेट वहाँ से लॉंच किया शाम का वक्त था साड़े छे बज़े का जो आकाश था वो क्रिंसन हो चुका था वो लाल हो चुका था और उस लाल आकाश में सोडियब जो उसकी इजेक्शन निकलती है वो इजेक्शन की वेपर ट्रेल टॉक्टर किलाब ने कई बार रिकॉल करी इसरो की शुरुआत वहाँ से हुई 1989 में जब पहली बार साटलाइट लाँच की गई तो वो क्राश होकर बंगाल की खाड़ी में जागिरी लेकिन इस नाकाम्याबी ने इसरो के लिए नई बुलंदियों को चुने का रास्ता तयार कर दिया 79 में अनसेक्सेस्फुल लाँच मेरी खाल में एक बहुर बड़ा माइलस्टोन था व्योंकि उस अनसेक्सेस्फुल में 50% सेक्सेस थी और जो सबसे मुश्किल स्टेज होता था लाँच करना उठाना किसी एक बड़ी बॉड़ी को अर्थ के सर्फेस से उपर स्टेज 2 तक ले जाना was I think a huge milestone क्योंकि उससे में बहुत मिनिम्मम बजट में हमने ये काम किया था 80 में उस अनसेक्सेस्फुल मिशन को हम वापस सेक्सेस्फुल में तब्दील कर पाए बाकी दो स्टेजिस भी क्लियर कर पाए 1980 में that was a huge milestone बस फिर क्या था उसके बाद भारत ने कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा देखते ही देखते ये स्पेस और्गनिजेशन जिसने बैल गाड़ी पर रॉकेट ले जाने से शुरुवात की थी वो चांद और मंगल ग्रह तक पहुँच गया अक्तूबर 2008 में लॉंच किया गया चंद्रयान वाण ऐसा पहला स्पेस मिशन जिसने चांद की सतह पर पानी के निशान को ढूंड निकाला ये इस रो की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक है 5 नवंबर 2013 भारत ने मास ओबिटर मिशन लॉंच किया बहतरीन टेक्नोलोजी से लैस ये मिशन अपने पहले ही लॉंच में काम्याब हुआ यानि भारत में वो कर दिखाया जो दुनिया का कोई और देश नहीं कर पाया यानि कि एक रोबस्ट टेक्नोलोजी बन टेंथ तकोस्ट पिच्चरों से भी सस्ती, ग्रावटी मूवी बनी थी उससे सस्ती, मार्शिन मूवी बनी थी उससे भी सस्ती फिक्षन से कम कॉस्ट में हमने फैक्ट दिखा दिया पंद्रह फरवरी 2017 इसरो ने रिकॉर्ड तो एक सो तीन नानो साटलाइट्स को और अर्थ अब्जुवेशन के लिए बनी साथ सो चौदा किलोग्राम की साटलाइट को एक साथ एक ही रोकेट से सफलता पूर्वक लॉंच कर दिया और पूरी दुनिया को हैरान कर दिया कहते हैं सेतारों के आगे जहान और भी है अंतरिक्ष में इंसान को भेजने से लेकर सूर्य तक साटलाइट भेजने तक भारत कई बड़ी तयारियां कर रहा है 2022 में हम लंगगर नियान के नाम से हम लॉंच करने वाले हैं अन्मैंड, अन्कूरूड होगा, उसको हम चेक करेंगे कि क्या सक्सेस रेट है और उसके एक-दो साल के अंदर, वी विल सेंड थ्री हुमन, होपफ़ली, और सेवन देज इंटो स्पेस साथ दिन के लिए, एक सप्था बिताएंगे और हम जाएंगे सबसे मुश्किल जगह पर, जो सबसे गर्म है, सबसे मुश्किल है हमाँ जाना और वो है सूरज हैसा चमतकार और कहीं नहीं होता, इट हापन्स ओनली इन इंडिया